हे गाइस, आइए करते हैं Word Problems हमारा chapter 3 class 10 linear equations की। यहाँ पे हम पहले करेंगे डिजिट्स वाली प्रॉब्लम और नंबर रिवर्स वाली प्रॉब्लम, ये दो क्वेश्चंस हैं हमारे। इसके बाद मैं करूंगा डिस्टेंस वाला क्वेश्चन, जहां पे दो कार्स सेम डायरेक्शन में मूव कर रही है और ऑपोजिट में मूव कर रही है, वो वाले। फिर हम एक वर्क वाला क्वेश्चन करेंगे जहां पे वर्क डन कुछ है, गिवन है, हमें नंबर ऑफ डेज निकालने हैं। फिर अगेन डिस्टेंस वाला क्वेश्चन जहां पे कुछ डिस्टेंस पहले कवर करा मैंने ट्रेन से और बाकी बस से एंड सो ऑन। और फिर एंड में हम एक अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम का क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। मैं हूं दवनीत और आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। यहाँ पे गिवन है कि ये 2 डिजिट नंबर का सम ऑफ डिजिट्स है 9 और अगर इतना ऐड कर दो तो उसका नंबर रिवर्स हो जाता है। सबसे पहले तो यहाँ पे हम कोई नंबर लेते हैं, सपोज मैं लेता हूँ 12, तो 12 एक्चुअली होता क्या है, 1 इंटू टेन प्लस टू, है ना। ऐसे ही अगर लूँ मैं 25 तो ये क्या होता है, 2 इंटू टेन प्लस फाइव, है ना। तो अगर मैं कोई रैंडम नंबर ले लूँ, कोई भी नंबर ले लूँ एक्स वाई, 2 डिजिट नंबर, तो ये क्या होगा, x into ten plus Y, यानी ये आएगा टेन एक्स प्लस वाई। तो हमारा कोई भी नंबर जो होता है एक्स वाई, वो एक्चुअली होता है टेन एक्स प्लस वाई, ओके। तो अगर मैं यहाँ पे नंबर को मानूं एक्स वाई, तो एक्चुअली नंबर है टेन एक्स प्लस वाई, और अगर इसे उल्टा कर दूं, यानी इसे लिखूं वाई एक्स, तो ये जो यहाँ पे फर्स्ट डिजिट है उसको मल्टीप्लाई करता हूँ 10 से, तो ये आएगा वाई इंटू टेन प्लस जो एक बचा एक्स वो, यानी ये आएगा टेन वाई प्लस एक्स। तो मेरा नंबर है टेन एक्स प्लस वाई, अगर रिवर्स कर दूं तो वाई एक्स हो जाएगा और वो नंबर निकल के आएगा टेन वाई प्लस एक्स, ठीक है। ये बेसिक कंसेप्ट है नंबर्स का। अब क्वेश्चन करते हैं। सम ऑफ डिजिट्स गिवन है 9, यानी एक्स प्लस वाई की वैल्यू 9 गिवन है, और गिवन है अगर 27 इज एडेड टू इट, यानी 27 को अगर नंबर से ऐड कर दूं टेन एक्स प्लस वाई से, तो डिजिट्स रिवर्स हो जाते हैं, यानी इसकी वैल्यू है मेरे वाई एक्स की इक्वल, यानी वाई एक्स क्या था, टेन वाई प्लस एक्स, ठीक है। तो ये इक्वेशन मेरी कुछ ऐसे आती है, एक्स माइनस वाई की वैल्यू माइनस थ्री आती है। अब एक्स और वाई निकालने हैं तो क्या करता हूं मैं, इन दोनों को ऐड कर दूंगा, तो यहाँ पे टू एक्स की वैल्यू सिक्स, एक्स की वैल्यू थ्री आएगी, और y की वैल्यू फिर इसमें पुट करूं तो y की वैल्यू 6 आएगी। तो x आएगा 3, y आएगा 6, तो नंबर आएगा 36। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है डी, ठीक है।
अब ये वाला करते हैं। यहाँ पे अगेन टू डिजिट नंबर है तो मैं नंबर को मान लेता हूँ एक्स वाई तो ये होगा ten x plus y number मेरा। गिवन है two digit number is obtained by either multiplying sum of digits by eight and then subtracting five. पहले तो ये कर लेते हैं, multiplying sum of digits by eight, तो eight into sum of digits क्या होंगे, एक्स प्लस वाई, और फिर फाइव से सब्ट्रैक्ट कर दिया यानी फिर माइनस फाइव करा, और ये इक्वल है नंबर के, यानी ये इक्वल है टेन एक्स प्लस वाई के। तो यहाँ से एक इक्वेशन आएगी। दूसरी इक्वेशन क्या है, multiplying difference of digits by sixteen, difference of digits होगा एक्स माइनस वाई, इसको सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करो और फिर थ्री ऐड कर दिया, तो ये भी बनाता है मेरा नंबर, यानी इसकी वैल्यू है टेन एक्स प्लस वाई। तो यहाँ से दो इक्वेशंस निकल के आएंगी, उसे सॉल्व करना होगा, आंसर आ जाएगा। लिख लेते हैं इसको, two digit number is obtained by multiplying sum of digits by eight and then subtracting five. तो ये होगा इसका मतलब, नंबर है ten x plus y, sum of digits है एक्स प्लस वाई, सॉल्व करूंगा तो एक इक्वेशन ये आएगी। सिमिलरली सेकेंड इक्वेशन है multiplying difference of digits by sixteen और एडिंग थ्री, तो नंबर आएगा x minus y plus three, ये आएगी इक्वेशन कुछ ऐसे। मुझे फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन बस सॉल्व करनी है, आंसर आ जाएगा। अब यार मैंने सॉल्व करने के लिए आपको तीन वीडियोस अलग से बनाई हैं, सब्स्टिट्यूशन, एलिमिनेशन, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, और एक एंड वाली वीडियो भी बनाई है पार्ट सेवन। तो यहाँ इस वाली वीडियो में आपको समझाऊंगा नहीं मैं कि कैसे करते हैं सॉल्व, मैं बस डायरेक्टली दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन यूज़ करूँगा, तो फर्स्ट इक्वेशन में x को y के टर्म्स में लिखता हूँ, ये x की वैल्यू इस सेकंड इक्वेशन में पुट करता हूँ कुछ ऐसे। इसे सॉल्व करूँ तो y की वैल्यू थ्री आती है, ये y की वैल्यू फर्स्ट इक्वेशन में पुट करूँ तो x की वैल्यू आती है एट, तो x की वैल्यू एट, y की वैल्यू थ्री आ गई। मुझे नंबर चाहिए था, नंबर था एक्स वाई, यानी नंबर आएगा एटी थ्री, ठीक है। लेकिन यहां पे हमने एक चीज मिस कर दी। हमें दिया था सेकेंड इक्वेशन में कि जो टू डिजिट नंबर है ये मल्टीप्लाई करते हैं difference of digits by sixteen से और फिर थ्री को ऐड करते हैं। यानी जो डिफरेंस ऑफ डिजिट्स है ये हमने लिया था एक्स माइनस वाई, पर उल्टा भी तो हो सकता है, y माइनस एक्स भी तो हो सकता है। अगर y माइनस एक्स होगा डिफरेंस ऑफ डिजिट्स तो मेरी इक्वेशन दूसरी वाली ये बन के आती है, यानी मेरी दो इक्वेशन ये बन के आती है, इन्हें सॉल्व करना होगा। पर एक्चुअली में ये सॉल्व नहीं हो रही थी, यहाँ पे x और y की इंटीजर में वैल्यू नहीं आ रही थी, तो इसलिए हम y माइनस एक्स नहीं लेंगे। लेकिन कोई और अगर क्वेश्चन आए तो आप ध्यान रखना डिफरेंस ऑफ डिजिट्स में आपको दोनों लेने पड़ेंगे, x माइनस वाई और y माइनस एक्स दोनों, और फिर सॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है, अब ये वाला करते हैं। यहाँ पे हमें गिवन है कि A और B दो जगह है, A और B, जो कि 80 किलोमीटर अपार्ट है, यानी 80 किलोमीटर डिस्टेंस है दोनों के बीच का। एक कार है जो A से स्टार्ट होती है, एक कार होती है स्टार्ट B से। पहले सेम डायरेक्शन मूव करते हैं, पहले यहाँ और यहाँ जाते हैं, और सेकेंड टाइम पे ऑपोजिट डायरेक्शन, यानी एक इधर जाता है एक इधर जाता है। ठीक है, सेम डायरेक्शन मूव करते हैं तो लगते हैं 8 आवर्स, अगर ऑपोजिट में मूव करते हैं तो लगते हैं 1 आवर 20 मिनट्स। मुझे निकालनी है स्पीड ऑफ कार, तो मेरे वेरिएबल क्या होंगे? सबसे पहले Word Problems में क्या करते हैं हम, वेरिएबल निकालते हैं। वेरिएबल के लिए मैं लास्ट लाइन चेक करता हूं, मुझे स्पीड निकालनी है तो वेरिएबल होंगे मेरी स्पीड। मैं फर्स्ट कार की स्पीड मान लेता हूं x, सेकंड कार की स्पीड मान लेता हूं y। मुझे x और y निकालना है। अब इक्वेशन देखते हैं, अगर सेम डायरेक्शन में वो चल रहे हैं तो 8 आवर्स में मिलते हैं, यानी ये ए बी है 80 किलोमीटर डिस्टेंस में, ये मेरी दो कार्स हैं, ये तेज चलती है ये धीरे। अब सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं तो ये कुछ सी पॉइंट पे मीट करेंगे। ठीक है, मान लेते हैं सी पॉइंट पे मीट करा इन्होंने। तो जो मेरी फर्स्ट कार है ये रेड वाली, ये कितना चली, ए सी, और ए सी क्या है, A B plus B C. और जो सेकंड कार है येलो वाली, ये कितनी चली, यहां से यहां तक बी सी। ठीक है, अब मुझे पता क्या है, मुझे ए बी पता है 80 किलोमीटर। अगर मैं ए सी माइनस बी सी कर दूं तो ये क्या होगा, A B plus B C minus B C, यानी ये आएगा ए बी, और ए बी की वैल्यू है 80 किलोमीटर, यानी distance travelled by first car A C minus distance travelled by second car, इसकी वैल्यू है 80 किलोमीटर। ठीक है, अच्छा अब मेरी स्पीड क्या होती है, डिस्टेंस बाय टाइम। तो यहां पे मुझे डिस्टेंस निकालना है तो डिस्टेंस होगा स्पीड इंटू टाइम।
तो फर्स्ट कार का डिस्टेंस क्या होगा? Speed of first car into time है मेरा एट आवर्स, दोनों एट आवर्स के लिए चली थी, तो speed of first car into eight hours. ऐसे ही सेकंड कार का है speed of second car into eight hours. Okay, ये मुझे फर्स्ट कार की स्पीड गिवन है एक्स, सेकंड कार की वाई गिवन है, तो ये आएगा eight x minus eight y equal to eighty. Eight common लूँ मैं तो ये आएगा eight x minus y equal to eighty, यानी एक्स माइनस वाई आएगा एट्टी बाई एट यानी टेन। ठीक है, तो मेरी फर्स्ट इक्वेशन ये आ गई। अब कह रहा है कि ऑपोजिट डायरेक्शन मूव कर रहे हैं, यानी सेम कार्स है मेरी, अब ऑपोजिट जा रहे हैं, तो ये मान लेता हूँ सी पॉइंट पे मिलते हैं। फर्स्ट कार अब चली एसी डिस्टेंस, रेड वाली यहाँ से लेके यहाँ तक। सेकेंड कार चली बीसी डिस्टेंस, यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस। और एसी प्लस बीसी की वैल्यू क्या है? ए बी, यानी distance travelled by first car plus distance travelled by second car है एटी। अब स्पीड होती है डिस्टेंस बाय टाइम, तो डिस्टेंस होगा स्पीड इंटू टाइम। स्पीड मुझे यहाँ पे फर्स्ट कार की एक्स गिवन है, टाइम क्या है? टाइम है 1 आवर 20 मिनट्स। पहले तो इसे आवर में कन्वर्ट करता हूँ तो ये आएगा 1 आवर प्लस 20 को कन्वर्ट करता हूँ आवर्स में तो ये आएगा twenty by sixty. Twenty minutes को आवर्स में करूँगा, सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा, तो 1 आवर 20 मिनट होगा 1 प्लस ट्वेंटी बाई सिक्सटी, यानी 1 प्लस वन बाई थ्री, ये आएगा four by three, four by three hours. तो speed of first car into time, speed of second car into time, ये आएगा 80। स्पीड है फोर बाई थ्री, तो ये आएगा four by three x plus four by three y equal to eighty. Four by three common लूँ तो ये आएगा x plus y equal to eighty. X plus y की वैल्यू आएगी eighty into three by four, ये फोर और ये ट्वेंटी, ये आएगा सिक्सटी, यानी एक्स प्लस वाई की वैल्यू सिक्सटी आती है। इसको सेकेंड इक्वेशन मान लेता हूँ। अब मेरी ये दो इक्वेशन है, इन दोनों को ऐड कर दूं तो मेरा यहाँ पे टू एक्स बचेगा, y y cancel, two x की वैल्यू सेवेंटी आएगी, सॉरी ये वन है, एक्स की वैल्यू थर्टी फाइव, ये एक्स की वैल्यू फर्स्ट में पुट करूं तो वाई आता है ट्वेंटी फाइव। तो मेरी स्पीड ऑफ फर्स्ट कार है थर्टी फाइव किलोमीटर पर आवर यानी एक्स, और स्पीड ऑफ सेकंड कार है ट्वेंटी फाइव किलोमीटर पर आवर। ध्यान रखना ये लाइन लिखनी जरूरी है, नहीं तो आपके एक मार्क्स काट लेंगे। और अगर आपने यूनिट्स नहीं लिखी, किलोमीटर पर आवर नहीं लिखा, तो हाफ मार्क्स काट लेंगे। ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना।
अब करते हैं हम वर्क वाला क्वेश्चन। यार वर्क वाले क्वेश्चन के लिए एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज मेरे पास एक पिज्ज़ा है और मैं उसे खाता हूँ चार दिन में, ठीक है, फोर डेज में कंप्लीट करता हूँ मैं पिज्ज़ा। तो मैंने एक डे में कितना पिज्ज़ा खाया? जो पिज्ज़ा था उसको अगर चार हिस्से करूँ तो मैंने एक हिस्सा खाया एक दिन में, यानी मैंने खाया one by four, one by four pizza in one day, ठीक है। जैसे ही पिज्ज़ा वाली चीज़ चल रही है वैसे ही वर्क वाली चलेगी। अगर मैंने चार दिन में कोई काम कंप्लीट करा तो मतलब एक दिन में कितना करा, वन बाय फोर्थ, ठीक है। ये चीज़ का ध्यान रखना, यही चीज़ यूज होती है हमारे वर्क में। वर्क वाले क्वेश्चन में हमें निकालना है टाइम जितना एक मैन ने और एक बॉय ने काम करा। अगर मैं मान लूं कि time taken by one man to finish the task को लगते हैं एक्स डेज, तो एक दिन में कितना करेगा वो, वन बाय एक्स, ये मैन है सॉरी, तो एक दिन में वन बाय एक्स काम करेगा। ये सेम तरीका है पिज्ज़ा वाला, फोर डेज में कंप्लीट करेगा अगर पिज्ज़ा तो वन डे में खाएगा वन बाय फोर्थ, तो ये भी सेम वन बाय एक्स काम करा उसने एक दिन में। सिमिलरली अगर एक बॉय ने फिनिश करा काम वाई डेज में तो एक दिन में कितना करेगा, वन बाय वाई, ठीक है। ये तो हो गए वेरिएबल। अब इसकी बात करते हैं इक्वेशंस की। अब गिवन है two men and seven boys can complete a piece of work in four days. अब इसका कैलकुलेशन कैसे होगी? Work finished by two men and seven boys in one day क्या होगा फिर, वन बाय फोर। यानी अगर टोटल काम चार दिन में होता है तो एक दिन में कितना काम होता है, वन बाय फोर। और ये वैल्यू क्या होगी? ये मुझे पता है कि दो मेन ने एक दिन में कितना कवर करते हैं काम, वन बाय एक्स काम करते हैं, और एक बॉय करता है वन बाय वाई, तो सेवन बॉयज करेगा seven by Y equal to one by four. ठीक है, ये चीज़ समझ आई? मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ एक बार, कंफ्यूजन ना हो इसीलिए। मुझे पता है कि अगर चार दिन में कंप्लीट करूँगा मैं कोई टास्क तो एक दिन में वन बाय फोर करूँगा, ठीक है, तो वन डे में वन बाय फोर। तो यहाँ पे जो मेरा टोटल काम हुआ है ये वन बाय फोर मैंने करा एक दिन में, और ये एक दिन में कितना काम होगा, ये दो मैन जितना वन डे में काम करते हैं, two man in one day plus seven boys जितना काम करते हैं एक दिन में, ये इक्वल है वन बाय फोर के। मुझे एक बंदा पता है कितना काम करता है, वन बाय एक्स, तो टू मैन कितने करेंगे, two into one by X. ऐसे ही एक बॉय करता है वन बाय वाई, तो सेवन बॉयज कितना करेंगे, seven into one by Y, तो इसकी वैल्यू है वन बाय फोर, ठीक है। तो एक इक्वेशन ये आ गई।
Similarly four man and four boys complete in three days, तो एक दिन में करेंगे वन बाई थ्री, और फोर मैन है तो four into one by X plus four into one by Y, ये होगा वन बाई थ्री के इक्वल। तो ये हमारी फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन आ गई। बस यही इंपॉर्टेंट था। इसके बाद आपको करना आता है, मैं वन बाई एक्स को you, one by Y को वी मानता हूँ, तो इक्वेशंस मेरी ये दोनों आ गई। इन्हें सॉल्व करना है तो फर्स्ट इक्वेशन में यूज करता हूँ सब्सटीट्यूशन, तो u को लिखता हूँ v की टर्म्स में, फिर इसमें पुट कर देता हूँ, फोर अंदर मल्टीप्लाई करूँ तो ये हाफ आ जाएगा, ये आएगा सेवन इंटू टू फोर्टीन, ये फोर वी, ये आएगा माइनस टेन वी और one by three minus one by two, ये होगा two minus three by two into three, यानी माइनस वन बाई सिक्स। ठीक है, माइनस वन बाई सिक्स की वैल्यू माइनस टेन वी है, माइनस माइनस कैंसिल, टेन नीचे आ जाएगा, ये आएगा वन बाई सिक्सटी। तो v की वैल्यू वन बाई सिक्सटी आ गई। ये इसमें पुट करता हूँ इक्वेशन में। अब यहाँ पे one by four into seven by sixty है, ये आएगा fifteen minus seven by sixty, LCM लूँगा अगर तो, तो इसकी value two U, two U की वैल्यू एट बाई सिक्सटी, ये टू और ये कैंसिल, ये फोर आएगा, ये फोर और ये कैंसिल फिफ्टीन आएगा, यू की वैल्यू आएगी वन बाई फिफ्टीन। तो u one by fifteen, v one by sixty आ गया। मुझे निकालना है एक्स वाई, तो x है, u है वन बाई एक्स, तो वन बाई फिफ्टीन की वैल्यू वन बाई एक्स है, तो x आ गया फिफ्टीन। सिमिलरली y आएगा मेरा सिक्सटी, तो x की वैल्यू फिफ्टीन, y की वैल्यू सिक्सटी आ गई। तो हमें आंसर क्या लिखना है, मैन कंप्लीट करता है अपना काम x डेज में, यानी फिफ्टीन डेज में, और बॉय कंप्लीट करता है अपना काम सिक्सटी डेज में, वाई डेज में। ठीक है, अब ये वाला करते हैं। यहाँ पे एक मैन ट्रैवल करता है कुछ टाइम ट्रेन से और कुछ टाइम कार से। मुझे निकालनी है स्पीड ऑफ ट्रेन और स्पीड ऑफ कार। तो मेरे Variables आ गए। मैं स्पीड ऑफ ट्रेन को मान लेता हूँ x, स्पीड ऑफ कार को मान लेता हूँ y। अब इक्वेशंस देखते हैं। गिवन है मैन ट्रैवल करता है सिक्स हंड्रेड किलोमीटर कुछ ट्रेन से कुछ कार से। अगर वो पहले फोर हंड्रेड किलोमीटर कवर करता है ट्रेन से और बाकी कार से, तो उसे इतना टाइम लगता है। तो ऐसे कुछ डिस्टेंस है ए से बी का सिक्स हंड्रेड किलोमीटर, पहले चार सौ चला ट्रेन से तो ए सी की वैल्यू फोर हंड्रेड है और बाकी बी सी चला कार से वो, ठीक है, और टोटल टाइम लगा उसे सिक्स आवर्स थर्टी मिनट्स। तो ये टाइम क्या होगा, टाइम जितना ट्रेन में चला वो प्लस टाइम जितना कार पे चला वो equal to six hour thirty minutes. ठीक है, पहले मैं यहाँ पे जितना ट्रेन में टाइम चला और जितना कार में टाइम चला वो निकाल लेता हूँ। ट्रेन का मुझे डिस्टेंस पता है 400 है, मुझे ट्रेन की स्पीड पता है एक्स किलोमीटर पर आवर हमने अज्यूम करी थी। अब स्पीड होता है डिस्टेंस बाय टाइम, तो टाइम होगा डिस्टेंस बाय स्पीड, तो टाइम है डिस्टेंस बाय स्पीड यानी 400 बाय एक्स, तो टाइम जो ट्रेन में लगा वो है 400 बाय एक्स। सिमिलरली कार में कितना टाइम लगा, डिस्टेंस क्या है, जितना बच गया 200 किलोमीटर, इसकी स्पीड है y, तो अगेन स्पीड है डिस्टेंस बाय टाइम, तो टाइम होगा distance by speed d by S, तो ये आएगा 200 बाय वाई, सॉरी 200 है ये, ओके। और मुझे ये time by car plus time by train ये गिवन है सिक्स आवर थर्टी मिनट्स, यानी इन दोनों का सम है six and half hours, thirty minutes होता है half hour. Six and half का मतलब क्या हुआ, six into two plus one by two, है ना, यही होता है मिक्स्ड फ्रैक्शन में। तो ये आएगा twelve plus one thirteen by two. तो मेरी पहली इक्वेशन ये आ गई, ये वाली देखते हैं आप। अब गिवन है अगर उल्टा करता है वो 200 किलोमीटर जाता है ट्रेन से और बाकी कार से, तो हाफ एन आवर लॉन्गर लगते हैं, यानी पहले लगते थे सिक्स आवर थर्टी मिनट्स, अब लगेंगे सेवन आवर्स, है ना। तो अगेन ए बी डिस्टेंस है, ट्रेन से गया वो 200 किलोमीटर और बाकी गया कार से, तो यहाँ पे again time train plus time car, इसकी वैल्यू है अब सेवन। ट्रेन का टाइम निकालता हूँ, सॉरी डिस्टेंस यहाँ पे 200 है, स्पीड है एक्स, टाइम होता है डिस्टेंस बाय स्पीड, हमने भी देखा स्पीड होता है डिस्टेंस बाय टाइम, टाइम होगा distance by speed, 200 by x. Car के लिए सेम होगा, इसका होगा 400 बाय वाई, और इन दोनों का सम हमें गिवन है सेवन, तो इसे सेकेंड इक्वेशन मान लेता हूँ। अब मेरी ये दो इक्वेशंस हैं, इन्हें सॉल्व करना है। इन्हें मुझे सॉल्व करना आता है तो मैं जल्दी जल्दी करता हूँ। यहाँ पे वन बाय एक्स को you, one by Y को वी मानता हूँ, तो हमारी इक्वेशंस कुछ ऐसे आ गई। इन्हें सॉल्व करने के लिए अब मैं यूज़ करता हूँ सब्सटीट्यूशन, क्योंकि मुझे वो आसान लगता है, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो। तो u मेरा ये आ गया, इस u की वैल्यू इस फोर्थ इक्वेशन में पुट करता हूँ। यहाँ पे, ये कुछ ऐसे 200 400 कैंसिल, ये आएगा वन बाई टू। इसे सॉल्व करूँ तो ये आएगा वन बाई टू अंदर, थर्टीन बाई फोर, ये हंड्रेड, ये four hundred, seven minus thirteen by four, ये आएगा seven into four minus thirteen by four, यानी twenty eight minus thirteen, fifteen by four.
फिफ्टीन बाई फोर को डिवाइड करा फिर मैंने तीन सौ से, तो ये आएगा फिफ्टीन ट्वेंटी ज़ा, तो one by four into twenty, one by eighty आएगा। अब ये v की वैल्यू पुट करता हूँ थर्ड इक्वेशन में, वन बाई एट्टी, तो ये और ये कैंसिल, फोर का टेबल लगाऊँ तो ये आएगा फाइव, ये आएगा two, thirteen by two minus five by two आएगा एट बाई टू यानी four, four by four hundred होगा ये वन बाई हंड्रेड, तो u की वैल्यू वन बाई हंड्रेड आएगी। तो u one by hundred, v one by eighty आ गया, तो x आ गया मेरा हंड्रेड, y आ गया एट्टी, ठीक है। तो स्पीड ऑफ ट्रेन x है, x है hundred kilometre per hour, speed of car है y, वो होगी eighty kilometre per hour. Answer आ गया। अब हम एक लास्ट वाला करते हैं, ये अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम का काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे सॉल्व करते हैं। अच्छा, पहले तो अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम है, पहले तो देख लेते हैं होता क्या है। मैं यहाँ पे जो स्ट्रीम है, जो पानी है हमारा, उसको मान लेता हूँ वो कुछ ऐसे डाउनवर्ड डायरेक्शन में चल रहा है, ठीक है। तो स्पीड ऑफ स्ट्रीम की डायरेक्शन क्या है, ये नीचे की तरफ, ओके। अब अगर मेरी एक क्या नाम है, एक बोट है जो कि नीचे ही जा रही है, अगर स्पीड ऑफ स्ट्रीम की स्पीड मानूं x, और बोट की जो स्पीड होती है वो बोट की स्पीड होती है इन स्टिल वाटर, यानी अगर पानी मेरा खड़ा हुआ है, यानी पानी अगर ऐसे है और फिर बोट चल रही है मेरी, तो इसकी स्पीड को मैं x मानता हूँ, इसे कहते हैं speed of boat in still water, ठीक है। तो स्टिल वाटर में अगर इसकी स्पीड है y और स्ट्रीम की स्पीड है x, अगर ये नीचे जा रहा है तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है ना, तो इसे कहेंगे हम डाउन स्ट्रीम। और जब डाउन स्ट्रीम जाता है तो बोट की स्पीड क्या हो जाएगी, स्पीड ऑफ बोट क्या होगी, जितनी स्टिल वाटर में स्पीड थी उसकी y plus speed of stream x, उसकी स्पीड बढ़ जाएगी ना क्योंकि नीचे की तरफ जा रहा है, है ना। तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड में स्पीड ऑफ स्ट्रीम और स्पीड ऑफ बोट ऐड हो जाती है। उल्टा करते हैं। अच्छा यार, एक्चुअली हम स्पीड ऑफ बोट को x मानते हैं, स्पीड ऑफ स्ट्रीम को y, तो इसको y मान लेता हूँ। अब ये ऊपर जा रहा है तो इसको x मान लेता हूँ। अब अपस्ट्रीम है, ऊपर की तरफ जा रहा है, तो ये ऊपर की तरफ जा रहा है, पानी इसे नीचे खींच रहा है, तो इसकी स्पीड कम हो जाएगी। अब अब इसकी स्पीड हो जाएगी x माइनस वाई, है ना। ये ऊपर जा रहा है तो इसकी स्पीड, स्पीड ऑफ स्ट्रीम कम कर रहा है, इसको उल्टी डायरेक्शन में जा रहा है, तो अब इसकी स्पीड हो जाएगी x माइनस वाई, और क्योंकि ये ऊपर जा रहा है तो ये होगा अपस्ट्रीम। तो मेरा बेसिकली अपस्ट्रीम की स्पीड आ गई x माइनस वाई, डाउनस्ट्रीम की स्पीड आ गई x प्लस वाई, जहां पे x है speed of boat in still water, in still water लिखना ना बोलना नहीं तो मार्क्स काट देंगे आपके, और y है स्पीड ऑफ स्ट्रीम।
ठीक है, इसे लिख लेता हूँ। Speed of boat in still water है x kilometre per hour. Kilometre per hour इसलिए लिया क्योंकि हर जगह किलोमीटर और आवर में बात हो रही है। स्पीड ऑफ स्ट्रीम है वाई किलोमीटर पर आवर, तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड है एक्स प्लस वाई, अपस्ट्रीम की स्पीड है एक्स माइनस वाई। ठीक है, अब क्वेश्चन करते हैं। गिवन है 30 किलोमीटर अपस्ट्रीम और 28 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम जाता है 7 आवर्स में, तो time upstream plus time downstream ये है 7 आवर। अपस्ट्रीम के लिए मैं टाइम निकालता हूं, मुझे डिस्टेंस पता है 30, स्पीड पता है एक्स माइनस वाई, स्पीड होता है डिस्टेंस बाय टाइम, तो टाइम होगा डिस्टेंस बाय स्पीड, तो यहाँ पे टाइम आएगा 30 by x minus y. Similarly downstream के लिए इसका डिस्टेंस है 28, इसकी स्पीड है एक्स प्लस वाई, तो अगेन स्पीड है डिस्टेंस बाय टाइम, तो टाइम होगा डिस्टेंस बाय स्पीड, तो टाइम आएगा 28 बाय एक्स प्लस वाई। और दोनों time upstream plus time downstream की वैल्यू 7 है, यानी इन दोनों का सम है 7। ठीक है, इसे फर्स्ट इक्वेशन मान लेते हैं। अब गिवन है it can travel 21 kilometre upstream and return, यानी 21 किलोमीटर अपस्ट्रीम जाता है, 21 डाउनस्ट्रीम जाता है, और टोटल टाइम लगता है उसे 5 आवर्स। तो यहाँ पे अगेन सेम करेंगे, अपस्ट्रीम का distance 21, speed x minus y, तो टाइम आएगा distance by speed 21 by x minus y. Downstream का डिस्टेंस सेम है 21 किलोमीटर, क्योंकि 21 गया वापस भी आया। स्पीड इसकी एक्स प्लस वाई है और इसका टाइम होगा 21 बाई एक्स प्लस वाई, और ये दोनों टाइम का सम करूं तो ये वैल्यू है 5। इसे सेकेंड इक्वेशन मान लेता हूं। तो हमारी फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन ये आ गई। अब बस सॉल्व करना है। दोनों का denominator x minus y, x plus y है दोनों इक्वेशन में, तो 1 बाय एक्स माइनस वाई को u, 1 by x plus y को वी मान लेता हूं। तो ये फर्स्ट इक्वेशन क्या आएगी, thirty u plus twenty eight v equal to seven, twenty one u plus twenty one v equal to five. तो बस इन दोनों को सॉल्व करना है। मैं सॉल्व करूंगा सब्सटीट्यूशन से क्योंकि मुझे वो आसान लगता है, आप किसी से भी कर सकते हो। U को लिखता हूं v की टर्म्स में, इस u की वैल्यू फोर्थ इक्वेशन में पुट करता हूं। ये कुछ ऐसे, ये 3 का टेबल आएगा, सेवन ज़ा टेन ज़ा, टेन से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो ये आएगा 210, ये आएगा 50। मल्टीप्लाई करो तो v आता है मेरा वन बाय फोर्टीन, और ये थर्ड इक्वेशन में पुट करूं तो u आता है ये फाइव बाई थर्टी यानी वन बाई सिक्स। तो यहाँ पे u की value one by six, v की वैल्यू वन बाई फोर्टीन आती, लेकिन हमें x y निकालना है। सबसे पहली बात तो u है मेरा one by x minus y, तो one by x minus y की वैल्यू वन बाई सिक्स है, तो x माइनस वाई की वैल्यू सिक्स है। सिमिलरली v है one by x plus y, अब x प्लस वाई की वैल्यू क्या आएगी, one by x plus y है वन बाई फोर्टीन के इक्वल, तो x प्लस वाई की वैल्यू फोर्टीन है। अब इन दोनों को सॉल्व करता हूं मैं ऐसे ही, ठीक है, आपको लिखना पड़ेगा पेपर में, पर मैं यहाँ पे ऐसे ही सॉल्व करता हूँ इन दोनों को। इन दोनों इक्वेशंस को ऐड करूँ तो y और y कैंसिल हो जाएगा, टू एक्स की वैल्यू आएगी ट्वेंटी, x की वैल्यू टेन आएगी। X की वैल्यू टेन इस इक्वेशन में पुट करूँगा तो y की वैल्यू फोर आएगी। तो इन दोनों को सॉल्व करके x की वैल्यू टेन, y की वैल्यू फोर आती है। तो मेरा अब आंसर आ गया, speed of boat in still water है ten kilometre per hour, speed of stream है फोर किलोमीटर पर आवर, ठीक है। ओके, इसके बाद जितने भी Word Problems हैं आपके, आप वो अटेम्प्ट कर सकते हो। वो है 3.3, 3.4, 3.5, 3.6 और 3.7 ऑप्शनल, जो आपका chapter 3 class 10 pair of linear equations in one variable, sorry in two variables, उसमें है। जितने भी Word Problems हैं आप सॉल्व हो जाएंगे। अगर कोई दिक्कत आती है तो नीचे कमेंट कर देना। और ऑफकोर्स Teachoo पे आपको सारे आंसर्स मिल जाएंगे, इंक्लूडिंग वीडियो और एग्जाम्पल्स की भी वीडियो मिलेगी, तो वो चेक कर सकते हो आप। वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करना हमें। यहाँ पे चैप्टर खत्म होता है आपका। इसके बाद हम अगला चैप्टर करेंगे, चैप्टर 4 क्लास टेंथ। आपको सारे चैप्टर्स Teachoo के चैनल में मिल जाएंगे और Teachoo की वेबसाइट पे मिल जाएंगे, जरूर चेक करना है इसको। और अगर कोई और वीडियो देखनी हो इस चैप्टर की तो हमारी प्लेलिस्ट में चेक कर लेना। चलो, सी यू गाइस।